नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल आरजी टॉक्स पर। आज हम एक बेहद रोचक विशय पर चर्चा करेंगे, महाभारत की युद्ध में भगवान श्री कृष्ण के साथ बलराम क्यों नहीं गए थे? बलराम का अद्वितिय हतियार हल मुझे बहुत ही रोचक लगता है। बलराम का सरल स्वभाव उन्हें जल्दी लोगों से प्रभावित कर देता था और इसी कारण उनके और कृष्ण के बीच कई बार मतभेद भी हुए थे। मतुरा पर जरासंध ने अठारह बार हमला किया था। कई बार कृष्ण और बलराम उसे मारने के नजदीक आ गए थे पर हर बार कृष्ण पीछे हट जाते थे। इससे बलराम नाराज हो जाते थे। पर जब कृष्ण ने जरासंध के बार-बार के आक्रमनों से तंग आकर यादवों को मतुरा से द्वार का शिफ्ट करने का प्रस्ताव रखा तो पूरी सुधर्मा सभा उनके खिलाफ थी। यह प्रसंग पढ़ने योग्य है क्योंकि इसमें कृष्ण ने अपने तरकों से सभी को मना लिया। यादवों को द्वार का चलने की जल्दी मच गई थी। यह प्रसंग विद्यार्थियों को तरक शास्त्र का ग्याम दिलाने के लिए स्कूल कॉलेज में पढ़ाया जाना चाहिए। जब अर्जुन ने सुभधरा हरं किया, तब भी बलराम अर्जुन को दंड देना चाहते थे, पर कृष्ण ने उन्हें मना लिया। बाद में, राजसुय यग्य के दोरान बलराम की दुर्योधन से निकता हुई और उन्होंने बलराम को अपना गुरु बना लिया। जुद क्रीडा में जो कुछ हुआ, उसके लिए बलराम युदिष्टिर को जिम्मेदार मानते थे। पर वे क्रिश्ण के खिलाफ युद्ध में उतरने की सोच भी नहीं सकते थे, इसलिए उन्होंने महाभारत के युद्ध में तटस्थ रहने का निर्ने लिया। पर मुझे लगता है कि दुर्योधन और बलराम के बीच पहले ही मंतरना हो चुकी थी। गुपतचरों के माध्यम से बलराम को युद्ध का हाल पता चलता रहा। जैसे ही दुर्योधन के प्रांग संकट में आए, बलराम सीधे वही पहुंचे जहां दुर्योधन छिपा था। तो दोस्तों, बलराम की यह कहानी हमें यह सिखाती है कि किस तरह विभिन परिस्थितियों में हमारे निर्नय और तटस्थता महत्वपूर्ण हो सकते हैं। अगर आपको यह विडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल आरजी टॉक्स को सब्सक्राइब करें। अगले विडियो में फिर मिलेंगे एक और रोचक विशय के साथ। धन्यवाद।